नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। मैं आपका दोस्त दिनेश निम्बावत। हम बात कर रहे थे राजस्थान के इतिहास की और इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। आइए आज बात करते हैं मेवाड़ राज्य के इतिहास की। चलिए शुरुआत करते हैं। उदयपुर, जो कि मेवाड़ की प्राचीन नाम सिवी, प्रागवाट, मेदभाट आदि है, मेदपाट आदि है। इस क्षेत्र पर पहले मेद यानी अर्थात कहें मेव या मेर जाति का अधिकार रहने से इसका नाम मेदपाट मेवाड़ पड़ा। जब से राजधानी उदयपुर नगर में हुई तब से मेवाड़ के स्थान पर उदयपुर राज्य का भी प्रयोग होने लगा है। राजपूताना के संपूर्ण इतिहास में मेवाड़ या उदयपुर का इतिहास ही सबसे अधिक गौरवपूर्ण है। इस छोटे से राज्य ने जितने वर्षों तक उस समय के सबसे अधिक संपन्न राज्य का या साम्राज्य का वीरतापूर्वक मुकाबला किया, वैसे उदाहरण संपूर्ण संसार के इतिहास में बहुत कम मिलेंगे। केवल राजपूताना की रियासतों के ही नहीं परंतु संसार के अन्य राज्यों के राजवंशों से भी उदयपुर का राजवंश अधिक प्राचीन है। भगवान रामचंद्र के पुत्र कुश के वंशजों में पाँच सौ छियासठ ईस्वी में मेवाड़ के गुह्यादित्य गुहिल नाम का प्रतापी राजा हुआ, जिसने गुहिल वंश की नींव डाली। उदयपुर के राजवंश ने तब से लेकर राजस्थान के निर्माण तक इसी प्रदेश पर राज्य किया। इतने अधिक समय तक एक ही प्रदेश पर राज्य करने वाला संसार में एकमात्र यही राजवंश है। जब तत्कालीन अन्य सभी राजा मुगल साम्राज्य की शासन सत्ता के सामने अपनी स्वतंत्रता स्थिर न रख सके और उन्होंने अपना सिर झुका लिया, तब भी नाना प्रकार के कष्ट सहते हुए भी उदयपुर राज्य ने अपनी स्वतंत्रता और कुल गौरव की रक्षा की। यही कारण है कि आज भी उदयपुर के महाराणा हिंदवा सूरज कहलाते हैं। मुगलों की अधीनता स्वीकार कर लेने के बाद मेवाड़ के महाराणाओं को बादशाही दरबार में कभी नहीं जाना पड़ा और न ही उन्होंने कभी मुगलों से वैवाहिक रिश्ते कायम किए। महाराणा राज सिंह ने औरंगजेब से न लड़ न डरकर अजीत सिंह की सहायता की और जजिया कर जो था वो देने से स्वीकार नहीं किया, इनकार कर दिया, जिसके परिणाम स्वरूप उसे बादशाह से बड़ी भारी लड़ाई लड़नी पड़ी। औरंगजेब के बाद मुगल साम्राज्य के अवनति काल में अन्य राजपूत नरेशों की तरह उदयपुर राजवंश के महाराणाओं ने मुगल बादशाह के पास जाकर उनका विशेष कृपा पात्र बनना उचित नहीं समझा, वो अपना गौरव बनाए रखा। उदयपुर राज्य के राज्य चिन्ह में अंकित शब्द जो दृढ़ राखे धर्म को ताही राखे करतार, उनकी स्वतंत्रता, प्रियता एवं धर्म पर दृढ़ रहने को स्वयं में ही स्पष्ट करता है।
मेवाड़ के इतिहास की जानकारी गुहिल गुहिलादित्य के काल से प्रारंभ होती है। गुहिला गुहियादित्य ने पाँच सौ छियासठ ईस्वी के आसपास मेवाड़ में गुहिल वंश की नींव डाली। इनके पिता का नाम शिलादित्य, माता का नाम पुष्पावती था। गुहादित्य के बाद महेंद्र द्वितीय का पुत्र बप्पा रावल सात सौ चौंतीस से सात सौ तिरपन ईस्वी मेवाड़ का प्रतापी राजा हुआ। इनका मूल नाम कालभोज था। बापा तो इसका विरुद्ध था। बापा के इष्ट देव एकलिंग जी थे और एकलिंग जी के मुख्य पुजारी हारित ऋषि के आशीर्वाद से सन सात सौ चौंतीस ईस्वी में सात सौ चौंतीस में बापा रावल ने मौर्य राजा मान से चित्तौड़ दुर्ग जीता। उस समय गुहिलों की राजधानी नागदा ही रही। बापा का देहांत नागदा में हुआ। उनका समाधि स्थल एकलिंग जी कैलाशपुर कैलाशपुरी से एक मील की दूरी पर अभी तक मौजूद है, जो बप्पा रावल के नाम से प्रसिद्ध है। बप्पा रावल के वंशज अल्लट के समय मेवाड़ की बड़ी उन्नति हुई। आहाड़ उस समय एक समृद्ध नगर, एक बड़ा व्यापारिक केंद्र था। अलट ने आहाड़ को अपनी रा, दूसरी राजधानी बनाया। ये भी माना जाता है कि अलट ने मेवाड़ में सबसे पहले नौकरशाही का गठन किया। गुहिल शासक शक्ति कुमार नौ सौ सतहत्तर से नौ सौ तिरानवे ईस्वी के समय में मालवा के परमार राजा मुंज ने चित्तौड़ के दुर्ग पर अधिकार कर लिया। मुंज के वंशज राजा भोज ने त्रिभुवन नारायण शिव मंदिर, जिसे अब मोकल का समसिद्धेश्वर समदिश्वर मंदिर कहते हैं, का निर्माण करवाया। राजा भोज 1021 से 1031 ईस्वी के मध्य चित्तौड़ में रहा। ग्यारहवीं शताब्दी के पूर्वार्ध तक मेवाड़ परमारों के अधीन रहा। इसके बाद चालुक्य राजा सिद्धराज ने परमारों से मालवा व मेवाड़ का काफी क्षेत्र छीन लिया। गुहिल शासक रणसिंह, जिसको करण सिंह भी कहते हैं, ग्यारह सौ अट्ठावन ईस्वी में मेवाड़ का शासक बना। रणसिंह के पुत्र सैम सिंह ने मेवाड़ की रावल शाखा को जन्म दिया। रणसिंह के अन्य पुत्र राहप ने सिसोदा ग्राम की स्थापना कर राणा शाखा की नींव डाली, जो सिसोदे में रहने वाले या रहने के कारण सिसोदिया कहलाए। सैम सिंह के दो पुत्र सामंत सिंह व कुमार सिंह हुए। सामंत सिंह ग्यारह सौ बहत्तर ईस्वी में मेवाड़ का शासक बना, लेकिन मेवाड़ के पड़ोसी और नाडोल जोधपुर राज्य की गोड़वाड़ जिले में या गोड़वाड़ जिले के जो चौहान थे, राजा कितु, जिसे कीर्तिपाल कीर्तिपाल को कित्तू कहा जाता है, ने सामंत सिंह से मेवाड़ का राज्य छीन लिया। तब सामंत सिंह ने वागड़ में अपना राज्य स्थापित किया। कीर्तिपाल को सैम सिंह के छोटे पुत्र कुमार सिंह ने ग्यारह सौ उनासी ईस्वी में पराजित कर मेवाड़ पर पुनः अधिकार कर लिया। कुमार सिंह का वंशज जैत्र सिंह बारह सौ तेरह से बारह सौ तिरपन ईस्वी प्रतापी वो वीर राजा हुआ। जैत्र सिंह के समय दिल्ली के सुल्तान समुद्दीन अल्तमस ने नागदा पर आक्रमण किया।
वो नागदा को भारी शक्ति पहुंचाई। तब जैतर सिंह ने मेवाड़ की राजधानी चित्तौड़ को बनाया। अब बात करते हैं रावल रतन सिंह की। जैतर सिंह के वंशज समर सिंह के दो पुत्र हुए, रतन सिंह व कुंभकर्ण। कुंभकर्ण नेपाल चला गया, वो वहां इस राजवंश की नींव डाली। रतन सिंह मेवाड़ का राजा बना। रावल रतन सिंह के शासनकाल की प्रमुख घटना चित्तौड़ का प्रथम शाखा थी। दिल्ली के सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ पर 28 जनवरी 1303 ईस्वी में आक्रमण किया। वो 26 अगस्त 1303 ईस्वी को चित्तौड़ का किला फतेह कर लिया। मलिक मोहम्मद जायसी के पद्मावत के अनुसार ये युद्ध रावल रतन सिंह की रूपवती महारानी पद्मिनी के लिए हुआ। इस युद्ध में रावल रतन सिंह मारे गए, वो पद्मिनी ने जोहर किया। इस युद्ध में गोरा व बादल दो वीर युवकों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, वो वीर गति को प्राप्त हुए। अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ का किला अपने पुत्र खिज खान को सौंपकर उसका नाम खिजाबाद रखा। चित्तौड़ के प्रथम शाखे में प्रसिद्ध इतिहासकार व कवि अमीर खुसरो अलाउद्दीन खिलजी के साथ था। यह राजस्थान का दूसरा शाखा था। अलाउद्दीन खिलजी द्वारा चित्तौड़ पर आक्रमण करने के अन्य बहुत से कारण भी बताए जाते हैं। अलाउद्दीन का अत्यधिक महत्वाकांक्षी और साम्राज्यवादी होना, चित्तौड़ का दुर्ग सामरिक महत्व एवं भौगोलिक स्थिति, दिल्ली से मालवा, गुजरात, दक्षिण भारत जाने वाला मुख्य मार्ग इसी के पास से होकर गुजरता था। रावल रतन सिंह की सुंदर रानी को प्राप्त करने की लालसा, ये महत्वपूर्ण कारण संदर्भ में माना जाता है। अब बात करते हैं महाराणा हमीर की। 1326 ईस्वी में सिसोदिया शाखा के राणा हरि सिंह के पुत्र राणा हमीर ने चित्तौड़गढ़ पर वहां के राजा जैसा को हराकर अपना अधिकार कर लिया और चित्तौड़ में गुहिलों के ही वंशज सिसोदिया वंश की नींव डाली। तब से मेवाड़ के शासक महाराणा कहलाने लगे। राणा हमीर ने दिल्ली के सुल्तान मोहम्मद तुगलक के चित्तौड़ पर आक्रमण को विफल किया। तब से लेकर महाराणा उदय सिंह पंद्रह सौ सड़सठ के समय तक चित्तौड़ का शासन दुर्ग से ही चलता रहा, चित्तौड़ दुर्ग से ही चलता रहा। महाराणा कुंभा द्वारा निर्मित रसिक प्रिया टीका है, जिसमें तथा कीर्ति स्तंभ परिस्थिति में हमीर को विषम घाटी पंचानन, विषम घाटी पंचानन का मतलब विकट आक्रमणों में सिंह के सदस्य होना। हमीर ने रावल रतन सिंह के समय से अवनति को पहुंचे हुए मेवाड़ को फिर उन्नत किया और उसी के समय मेवाड़ के उदय का सितारा फिर चमका। हमीर का देहांत तेरह सौ चौंसठ ईस्वी में होना माना जाता है। महाराणा हमीर के पुत्र सत्र सिंह, जिसे खेता भी कहा जाता है, के पुत्र थे लक्ष्य सिंह, जो इतिहास में राणा लाखा के नाम से सन तेरह सौ बयासी में चित्तौड़ के राज्य के सिंहासन पर बैठे। इनके रास्तों में काल में मगरा जिले के जावर गांव जो है वहां पर चांदी की खान निकल आई, जिसमें से चांदी और शीशा बहुत निकलने लगा, जिससे राज्य की आय में बड़ी वृद्धि हुई। महाराणा लाखा के काल में ही एक बंजारे ने पिछोला झील का निर्माण करवाया था। महाराणा लाखा और महाराणा मोकल की बात करें, हम बात संक्षेप में कर रहे हैं, ध्यान रहे।
महाराणा लाखा का वृद्धा अवस्था में मंडोर के राव रणमल राठौड़ की बहन हंसाबाई के साथ विवाह हुआ और लाखा के बड़े पुत्र चुंडा ने मेवाड़ का राज्य हंसाबाई की होने वाली संतान को देने की भीष्म प्रतिज्ञा की। हंसाबाई ने मोकल को जन्म दिया। महाराणा लाखा की मृत्यु 1421 ईस्वी में हुई। इसके बाद चुंडा ने मोकल को राज्य सिंहासन पर बैठाया। रघुकुल में या या तो रामचंद्र ने पितृशक्ति के कारण ऐसा ज्वलंत उदाहरण दिखलाया या फिर चुंडा ने। महाराणा मोकल ने सम सिद्धेश्वर मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया और तथा द्वारका द्वारकानाथ जो कि विष्णु मंदिर का मंदिर बनवाया। महाराणा मोकल की हत्या महाराणा खेता की पासवान के पुत्र चाचा और मेरा ने सन 1433 में की। महाराणा मोकल की हत्या का बदला राव रणमल ने चाचा और मेरा को मार कर लिया। अब बात करते हैं महाराणा कुंभा की। 1433 से चौदह सौ अड़सठ तक इनका टाइम पीरियड है कार्यकाल। महाराणा मोकल की हत्या हो जाने के बाद महाराणा कुंभा ने 1433 ईस्वी में चित्तौड़ के शासक बने और महाराणा कुंभा को हिंदू सुल्तान तथा अभिनव भरताचार्य कहा जाता है। महाराणा कुंभा के शासनकाल में मेवाड़ का मांडू के सुल्तान महमूद से सन चौदह में सारंगपुर के पास गौर युद्ध हुआ, जिसमें कुंभा विजय हुए। इस युद्ध का प्रमुख कारण महाराणा कुंभा द्वारा सुल्तान महमूद खिलजी से चाचा के लड़के महपा पंवार एवं एका की मांग करना था। सुल्तान महमूद अपने शरणागतों को छोड़ने के लिए तैयार नहीं था। महाराणा कुंभा ने इस विजय के उपलक्ष्य में अपने उपास्य देव विष्णु के निमित्त चित्तौड़ के किले में विशाल विजय स्तंभ, जिसे कीर्ति स्तंभ कहा जाता है, बनवाया। ये कीर्ति स्तंभ 1440 ईस्वी में बनवाना शुरू किया गया और चौदह सौ अड़चास ईस्वी में बनकर पूर्ण हुआ। इस स्तंभ की ऊंचाई 120 फीट है, इसमें नौ मंजिल हैं। संपूर्ण विजय स्तंभ हिंदू देवी देवताओं की अद्वितीय मूर्तियों एवं हिंदू शैली के अलंकरण से सुशोभित है। इसे भारतीय मूर्तिकला का विश्वकोश कहा जाता है। ये स्तंभ निर्माणकर्ता, इस, इस स्तंभ के निर्माणकर्ता और सूत्रधार जेता, उसके पुत्र नापा, पोमा और पूंजा की देखरेख में बनवाया गया था। कीर्ति स्तंभ प्रसिद्ध के रचयिता अत्रि थे, कवि अत्र थे। इनका निधन हो जाने के कारण इसकी प्रसिद्धि को उनके पुत्र कवि महेश ने क्या किया, पूरा किया। महाराणा कुंभा शिल्प शास्त्र के ज्ञाता होने के साथ साथ शिल्प कार्यों के भी बड़े प्रेमी थे। ऐसा माना जाता है कि उन्होंने मेवाड़ में बत्तीस किले, अनेक मंदिर व जलाशय बनवाए। कुंभा ने चित्तौड़गढ़ दुर्ग में या चित्तौड़ दुर्ग में चौदह सौ अड़तालीस ईस्वी में कुंभ श्याम मंदिर, आदिवर्रा मंदिर, चौदह सौ अट्ठावन ईस्वी में कुंभलगढ़ मंदिर में कुंभलगढ़ दुर्ग, कुंभ स्वामी मंदिर आदि बनवाए तथा एकलिंगजी के मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया। उन्होंने चौदह सौ बावन ईस्वी में अचलगढ़ दुर्ग की प्रतिष्ठा की एवं अचलेश्वर के पास कुंभ स्वामी का मंदिर बनवाया।
बसंतपुर जो कि सिरोही राज्य में है, नगर को पहले उजड़ गया जो उजड़ गया था उन्हें फिर बसाया। वहां पर विष्णु के निमित्त सात जलाशयों का निर्माण कराया। कुंभलगढ़ के दुर्ग का प्रमुख शिल्पी था मंडन। दुर्ग के भीतर कुंभा ने कटारगढ़ बनवाया जो कुंभा का निवास स्थान था। कुंभलगढ़ प्रशस्ति का रचयिता कवि महेश ही था। महाराणा कुंभा के काल में रणकपुर के जैन मंदिरों का निर्माण चौदह सौ उनचालीस में एक जैन श्रेष्ठी धरणक ने करवाया था और रणकपुर के चौमुखा मंदिर का निर्माण देपाक नामक शिल्पी के निर्देशन में हुआ। महाराणा कुंभा जैसे वीर और युद्ध कौशल थे, वैसे ही पूर्ण विद्यानुरागी विद्या अनुरागी स्वयं बड़े विद्वान और विद्वानों का सम्मान करने वाले थे। उन्होंने संगीत राज, संगीत मीमांसा एवं सूड प्रबंध नामक संगीत ग्रंथ, चंडी शतक की व्याख्या तथा गीत गोविंद पर रसिक प्रिया नाम की टीका तथा संगीत रत्नाकर की टीका कामराज अतिसार लिखी। इसके अतिरिक्त वो चार नाटकों के रचयिता थे। कुंभ जो कुंभ थे, कुंभ विष्णु के परम भक्त थे। कुंभा विष्णु के परम भक्त थे। सन चौदह सौ अड़सठ में कुंभा की उसके पुत्र उदा ने हत्या कर दी और वो स्वयं गद्दी पर बैठा। सूत्रधार सुधार मंडन ने देवता मूर्ति प्रकरण, प्रसाद मंडन, राजवल्लभ, रूप मंडन, वास्तु मंडन, वास्तुशास्त्र, वास्तुसार और रूपावतार मंडन के भाई नाता ने वास्तु मंजरी, मंडन के पुत्र गोविंद ने कलानिधि नामक पुस्तकों की रचना की। कीर्ति स्तंभ की प्रशस्ति और कुंभलगढ़ की प्रशस्ति की रचना चौदह सौ साठ ईस्वी में पूर्ण हुई। इसकी रचना कवि महेश ने की। चांपानेर की संधि की बात करें, मालवा के सुल्तान महमूद खिलजी और गुजरात के सुल्तान कुतुबुद्दीन ने महाराणा कुंभा को हराकर उसका मुल्क आपस में बांटने के लिए उस पर एक साथ मिलकर आक्रमण करने हेतु चंपानेर में एक संधि की, जिसे चंपानेर की संधि कहा जाता है। इस संधि ये संधि वर्ष चौदह सौ छप्पन में की गई थी। दूसरे वर्ष चौदह सौ सत्तावन में सुल्तान कुतुबुद्दीन तथा मोहम्मद खिलजी ने मेवाड़ पर आक्रमण किया, लेकिन वे महाराणा कुंभा को हरा नहीं पाए। महाराणा कुंभा द्वारा रचित अनेक ग्रंथ हैं। बात करें संगीत राज, ये कुंभा द्वारा रचित सारे ग्रंथों में सबसे वृहद, सर्वश्रेष्ठ सिरमौर ग्रंथ हैं। भारतीय संगीत की गीत, वाद्य, नृत्य तीनों विधियों का गूढ़तम विशद शास्त्रोक्त समावेश इस महाग्रंथ में हुआ है। रसिक प्रिया गीत गोविंद की टीका। रसिक प्रिया में प्रथम बाद गीत गोविंद के प्रत्येक पद की पद की गाई जाने वाली राग रागनियों को कुंभा द्वारा निश्चित किया गया है। सुड प्रबंध, इस रचना में गीत गोविंद के पदों का राग, ताल संबंधी विवरण तथा कुंभा के राज्य आश्रित संगीतकार सहित अनेक संगीत के पूर्व आचार्यों का नाम उल्लेख है। कामराज अतिसार, ये ग्रंथ कुंभा के कामशास्त्र विशारद होने का परिचय ग्रंथ है। अन्य ग्रंथ की बात करें, संगीत मीमांसा, संगीत क्रम दीपिका, नवीन गीत गोविंद, वाद्य प्रबंध, संगीत सुधा, हरिवार्तिक, चंडी शतक टीका, संगीत रत्नाकर टीका आदि है।
अब महाराणा कुंभा के जो राज्य आश्रित विद्वान थे, कौन कौन थे कलाकार, उनकी बातों उनकी बात करें। श्री सारंग व्यास, संगीताचार्य श्री व्यास कुंभा के संगीत गुरु थे ये। श्री कन्ह व्यास कुंभा के सर्वश्रेष्ठ दरबारी कवि, संगीत शास्त्र के ज्ञाता, एक लिंग महात्म्य के रचनाकार थे। रमाबाई महाराणा कुंभा की पुत्री जो संगीत शास्त्र की ज्ञाता थी। अति अत्रि भट्ट ये संस्कृत के विद्वान एवं महाकवि थे। इन्होंने कीर्ति प्रशस्तिम की रचना प्रारंभ की, जिसे उनकी मृत्यु के बाद पुत्र महेश भट्ट ने पूर्ण किया। महेश भट्ट ये कवि अत्रि के पुत्र थे, जिन्होंने कीर्ति प्रशस्ति के शेष भाग की रचना की। मंडन की बात करें, मंडन ये कहता ब्राह्मण के पुत्र और शिल्प शास्त्र के ज्ञाता थे। इनके द्वारा रचित अनेक ग्रंथ हैं। बात करें प्रसाद मंडन, इस ग्रंथ में देवालय निर्माण कला का विस्तृत विवेचन है। राजवल्लभ मंडन, इस ग्रंथ में सामान्य नागरिकों के आवासीय गृहों से लेकर राजप्रसाद एवं नगर रचना का विस्तृत वर्णन है। रूप मंडन यह मूर्तिकला विषय ग्रंथ है। देवता मूर्ति प्रकरण रूपा अवतार जिसे कहा जाता है। इस ग्रंथ में मूर्ति निर्माण और प्रतिमा स्थापना के साथ ही प्रयुक्त होने वाले विभिन्न उपकरणों का विवरण दिया गया है। वास्तु मंडन, वास्तुकला का सविस्तार वर्णन है। वास्तुसार, इसमें वास्तुकला संबंधी दुर्ग, भवन और नगर निर्माण संबंधी वर्णन है। साथ ही कीर्ति स्तंभ, कुएं, तालाब और राजप्रसाद संबंधी विवरण भी है। कोदंड मंडन, ये ग्रंथ धनुर्विद्या संबंधी है। शाकुन मंडन, इसमें शकुन और अपशकुनों का वर्णन है। वैद्य मंडन, इसमें विभिन्न व्याधियों के लक्षण, उनके निदान के उपाय बताए गए हैं। कुंभाकालीन जैन आचार्य विधान अनुयायी कुंभा धार्मिक दृष्टि से बड़े उदार शासक थे। यही कारण है कि कुंभा के शासनकाल में वैष्णव और शैव साहित्य के साथ ही प्रतिष्ठित जैन आचार्यों द्वारा स्वतंत्र रूप से प्रचुर मात्रा में जैन साहित्य सृजित किया गया। कुंभाकालीन प्रसिद्ध जैन आचार्यों में सोमसुंदर सूरी, जयशेखर सूरी, भुवन कीर्ति और श्यामदेव जो सोमदेव थे वो प्रमुख थे। अब बात करते हैं महाराणा सांगा की। चलिए महाराणा सांगा की बात हम करते हैं। महाराणा संग्राम सिंह, जिनका नाम था, मेवाड़ के परम यशस्वी यशस्वी शासक महाराणा कुंभा के पौत्र और महाराणा रायमल के पुत्र थे। महाराणा सांगा का जन्म 12 अप्रैल चौदह सौ बयासी को तथा राज्याभिषेक 24 मई 1509 को हुआ। महाराणा सांगा के राजयोग की प्रबल संभावना संबंधी जो ज्योतिष वाणी के कारण बड़े भाई पृथ्वीराज और जयमल ईर्ष्याग्रस्त होकर उन्हें मारना चाहते थे। अजमेर के करमचंद पवार ने सांगा को उनके बड़े भाइयों से बचाकर अज्ञातवास में रखा तथा राज्याभिषेक से पूर्व तक वे सांगा के आश्रयदाता बने थे।
संग्राम सिंह ने जब मेवाड़ का राज्य संभाला तब राज्य की आंतरिक स्थिति ही सोचने नहीं थी, बल्कि मेवाड़ चारों ओर से चुस्त और चालाक शत्रुओं से भी घिरा था। उस समय दिल्ली में लोधी वंश के सुल्तान सिकंदर लोधी, गुजरात में महमूद शाह बेगड़ा और मालवा में नासिर शाह खिलजी का शासन था। सभी से महाराणा का सामना हुआ और उन्हें महाराणा के आगे झुकना पड़ा। महाराणा सांगा के लिए उस समय निम्न दोहा प्रचलित था। ये दोहा देखिएगा। इब्राहिम पूरब दिशान उल्टे, पच्छम मुदाफर न दे पयाण, दखणी मोहम्मद शाह न दौड़े, सांगो दावण ताहू सुरताण। आज से देखा जाए इसका तो इब्राहिम पूर्व से थे, मुजफ्फर शाह पश्चिम से और मोहम्मद शाह दक्षिण से इधर चित्तौड़ की तरफ नहीं बढ़ सकता, क्योंकि सांगा ने इन तीनों सुल्तानों के पैर जकड़ दिए हैं। मेवाड़ के पड़ोसी राजपूत राज्यों को पुनः मेवाड़ के प्रभाव में लाने के लिए राणा सांगा ने वैवाहिक संबंध भी स्थापित किए। इसके अतिरिक्त इन्होंने मेवाड़ के सीमा प्रांतों पर अपने हितैषी और विश्वास पात्र व्यक्तियों को जागीर प्रदान कर मेवाड़ के केंद्रीय क्षेत्र को सुरक्षित ही नहीं बल्कि इतना व्यवस्थित कर दिया कि यहाँ से मेवाड़ के शत्रुओं पर आक्रमण का संचालन किया जा सके। उन्होंने करमचंद पंवार को अजमेर, परबतसर, मांडल, फूलिया तथा बनेड़ा आदि के साथ पंद्रह लाख वार्षिक आय के परगने जागीर में देकर मेवाड़ को उत्तरी पश्चिमी सीमा पर मजबूत प्रहरी बैठा दिया। दक्षिण पश्चिम सीमा की गुजरात से सुरक्षार्थ ईडर राज्य में सुल्तान समर्थक भारमल को हटाकर अपने जमाता रायमल को गद्दी पर बैठाया। मांडू के वजीर मेदिनी राय को मेवाड़ में शरण लेने पर गागरोन और चंदेरी के प्रांत उसे जागीर में प्रदान कर मालवा के विरुद्ध एक शक्तिशाली जागीर की स्थापना की। सिरोही, वागड़ और मारवाड़ के राजाओं से वार्तालाप कर मुस्लिम शासकों के विरुद्ध राजपूत राज्यों के मैत्री संघ का गठन किया, जो मुस्लिम आक्रमणों के लिए विरुद्ध जो आक्रमणों के विरुद्ध परस्पर एक दूसरे की सहायता को तत्पर रह सके। इस प्रकार राणा सांगा ने शीघ्र ही मेवाड़ का प्रभाव संपूर्ण राजस्थान पर स्थापित कर दिया। कर्नल जेम्स टोड के अनुसार कहें तो राणा संग्राम सिंह के शासनकाल में, शासनकाल 1509 से 1528 में मेवाड़ राज्य की सीमा बहुत दूर तक फैल गई थी। उत्तर में बीना, पूर्व में सिंधु नदी, दक्षिण में मालवा और पश्चिम में दुर्गम अरावली सेल माला मेवाड़ की सीमा हो गई थी। मेवाड़ राज्य की पुनः उन्नति राणा की योग्यता, गंभीरता और दूरदर्शिता का द्योतक थी। राणा संग्राम सिंह का उत्कर्ष मालवा, गुजरात और दिल्ली के सुल्तानों के लिए आंखों की किरकिरी के समान था। अतः सभी अवसर की ताक में थे कि मेवाड़ की बढ़ती ताकत को नष्ट कर दें। इस हेतु सभी ने अलग अलग प्रयत्न किए और राणा सांगा ने सभी का प्रति उत्तर दिया। बात करें राणा सांगा और मालवा की, 1511 ईस्वी में नासिरुद्दीन खिलजी की मृत्यु के बाद महमूद खिलजी द्वितीय मालवा की गद्दी पर बैठा, किंतु नासिरुद्दीन के छोटे भाई साहिब खान ने महमूद को हटाकर सिंहासन अधिकृत कर लिया। फरवरी 1518 में सुल्तान महमूद खिलजी द्वितीय की सहायतार्थ गुजरात के सुल्तान मुजफ्फर शाह ने मालवा पर आक्रमण कर मांडू के दुर्ग को हस्तगत किया। चंदेरी के शासक मेदिनी राय के सहायता हेतु अनुरोध पर राणा सांगा ने मालवा की ओर प्रस्थान किया, लेकिन मांडू के दुर्ग के पतन के समाचार सुनकर गागरोन दुर्ग पर आक्रमण कर इस दुर्ग को मेदिनी राय के अधिकार में सौंप वे मेवाड़ लौट आए। गागरोन युद्ध जो 1519 ईस्वी में हुआ, मालवा के मालवा के लिए गागरोन दुर्ग का महत्व उसी प्रकार था जैसे शेर के लिए दांत का। अतः राणा सांगा के मेवाड़ लौटने के पश्चात मेदिनी राय की शक्ति को समाप्त करने के उद्देश्य से महमूद ने गागरोन पर आक्रमण किया। मेदिनी राय की प्रार्थना पर सांगा पुणे गागरोन पहुंच गए, वो महमूद से युद्ध किया। इस युद्ध में सांगा को निर्णायक विजय प्राप्त हुई, महमूद को बंदी बना लिया गया, लेकिन बाद में राणा ने उसके साथ मानवीय व्यवहार करते हुए उसे समाधान देकर मालवा लौटा दिया। इस युद्ध में राणा का रणकौशल जहां राजस्थान के लिए अनुकरणीय बना, वहीं पहली बार मेवाड़ का रक्षात्मक युद्ध के स्थान पर आक्रमण युद्ध का आरंभ हुआ। मालवा को मेवाड़ से अपनी ही भूमि पर पराजय मिली और गागरोन आक्रमण के पश्चात मालवा संकट से राणा को मुक्ति मिल गई। राणा सांगा और गुजरात की बात करें, सांगा के राज्यारोहण के समय गुजरात में महमूद बेगड़ा का शासन था। नवंबर 1511 में उसके देहांत के बाद उसका पुत्र मुजफ्फर शाह द्वितीय गुजरात की गद्दी पर बैठा। अब ईडर राज्य में हस्तक्षेप कैसे हुआ देखें। मेवाड़ की गद्दी पर आसीन होने के कुछ वर्ष बाद ही सांगा को ईडर राज्य में अपने समर्थक को गद्दी पर बैठाने का अवसर मिल गया, जिसके लिए उसने ईडर राज्य में हस्तक्षेप किया। ईडर के राव भाण के पुत्रों रायमल और भारमल की आपसी लड़ाई में महाराणा सांगा ने रायमल की सहायता कर उसे ईडर का शासक बनाने में मदद की थी। इस कारण से महाराणा सांगा की गुजरात के सुल्तान मुजफ्फर शाह से लड़ाई हुई। सुल्तान मुजफ्फर शाह का उत्तराधिकारी सिकंदर शाह था, परंतु उसका दूसरा पुत्र बहादुर शाह गद्दी पर बैठना चाहता था। अतः वो अपने बड़े भाई से रुष्ट होकर सांगा की शरण में मेवाड़ चला गया। मेवाड़ में रहते हुए राणा की माता ने बहादुर शाह को पुत्रवत स्नेह दिया। वह सांगा की शरण में काफी समय तक रहा था। राणा ने उसको सहायता प्रदान कर गुजरात को कई बार लुटवाया और गुजरात की शक्ति को निर्बल किया। इस प्रकार राणा की राजनीतिक योग्यता ने गुजरात को दबाए रखा। बात करें दिल्ली सल्तनत और सांगा की खातौली के युद्ध की। सांगा के राज्यारोहण के समय दिल्ली का सुल्तान सिकंदर लोदी था और सिकंदर लोदी की मृत्यु के बाद उसका ज्येष्ठ पुत्र इब्राहिम लोदी बारह बाईस नवंबर 1517 को दिल्ली के तख्त पर आसीन हुआ।
राणा सांगा ने पूरी राजस्थान के उन क्षेत्रों को जो दिल्ली सल्तनत के अधीन थे जीतकर अपने राज्य में मिला लिया था, जिससे इब्राहिम लोदी ने क्रुद्ध होकर सांगा को सबक सिखाने के लिए मेवाड़ पर आक्रमण किया। दोनों के मध्य 1517 में हाड़ौती की सीमा पर खातौली का युद्ध हुआ। इस युद्ध में इब्राहिम लोदी की पराजय हुई। बाड़ी, जो कि धौलपुर है, बाड़ी का युद्ध 1519। इब्राहिम लोदी ने अपनी पराजय का बदला लेने के लिए मियां मक्खन के नेतृत्व में शाही सेना राणा सांगा के विरुद्ध भेजी। इस युद्ध में शाही सेना को बाड़ी के युद्ध में बुरी तरह पराजय होकर भागना पड़ा। अब बात करते हैं बाबर और सांगा की, बहुत महत्वपूर्ण। राणा सांगा के समय काबुल का शासक बाबर, जिसका नाम था मोहम्मद जहीरुद्दीन बाबर था, जो तैमूर लंग के वंशज उमेर शेख मिर्जा का पुत्र था। इसकी मां चंगेज खान के वंश से थी। बाबर ने 20 अप्रैल 1526 को पानीपत की प्रथम लड़ाई में दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी को परास्त कर दिल्ली पर मुगल शासन की आधारशिला रखी। दिल्ली पर अधिकार करने के बाद बाबर ने उस समय के शक्तिशाली शासक राणा सांगा पर भी अपना अधिकार जमाने हेतु आक्रमण किया। वो भारत पर अपना साम्राज्य स्थापित करना चाहता था। बाबर ने फतेहपुर सीकरी में अपना पड़ाव डाला था। बाबर की ओर से मेहंदी ख्वाजा द्वारा बयाना दुर्ग अधिकृत कर लिया गया था। बयाना युद्ध 16 फरवरी 1527 को सांगा ने बाबर की सेना को बयाना दुर्ग पर कब्जा कर लिया। बाबर ने इस हार का बदला लेने के लिए सांगा पर पुनः आक्रमण हेतु कूच किया। बयाना की विजय के बाद सांगा ने सिकरी जाने का सीधा मार्ग छोड़कर भूसावर होकर सिकरी जाने का मार्ग पकड़ा। वो भूसावर में लगभग एक माह ठहरा, लेकिन इससे बाबर को खानवा के मैदान में उपयुक्त स्थान पर पड़ाव डालने और उचित सैन्य संचालन का समय मिल गया। अब देखें, खानवा का युद्ध 17 मार्च 1527 कहा जाता है। भारत का इतिहास यहाँ से बदल जाता है। 17 मार्च 1527 को खानवा के मैदान में दोनों सेनाओं के मध्य भीषण युद्ध हुआ। खानवा का मैदान आधुनिक भरतपुर जिले की रूपवास तहसील में है। इस युद्ध में महाराणा सांगा के झंडे के नीचे प्राय सभी राजपूताना के राजा थे। राणा सांगा ने खानवा के पहले, खानवा के युद्ध से पहले पोती पेरवेन की राजपूत परंपरा को पुनर्जीवित करके राजस्थान के प्रत्येक सरदार को अपनी ओर से युद्ध में शामिल होने का निमंत्रण दिया था। मारवाड़ के राव गंगा और मालदेव, आमेर का राजा पृथ्वीराज, ईडर का राजा भारमल, वीरमदेव मेड़तिया वागड़, डूंगरपुर का रावल उदय सिंह और वजयत सिंह, देवलिया का रावत बाघ सिंह, नरबंद हाड़ा, चंदेरी का मेदिनी राय, वीर सिंह देव, बीकानेर के राव जैत सिंह का पुत्र कुंवर कल्याणमल, जाला आदि कई राजपूत राणा सांगा के साथ थे।
राजपूतों की शायद ही ऐसी कोई शाखा हो जिसके राजकीय परिवार में से कोई ना कोई इस प्रसिद्ध व्यक्ति इस युद्ध में काम ना आया हो। सांगा अंतिम हिंदू राजा थे जिनके सेनापतियों में या नेतृत्व में कहे सब राजपूत जाति जातियां विदेशियों को भारत से निकालने के लिए सम्मिलित हुई। सांगा सारे राजपूताने की सेना के सेनापति थे, बने थे उस वक्त। युद्ध के दौरान राणा सांगा के सिर पर एक तीर लगा जिससे वे मूर्छित हो गए। तब जाला अज्जा को सब राज चिन्हों के साथ महाराणा के हाथी पर सवार किया गया और उसकी अध्यक्षता में सारी सेना लड़ने लगी। जाला अज्जा ने इस युद्ध संचालन में अपने प्राण दे दिए। थोड़ी ही देर में महाराणा के न होने की खबर सेना में फैल गई। इससे सेना का मनोबल टूट गया। बाबर इस युद्ध में विजय हुआ। मूर्छित महाराणा को राजपूत बसवा, जो कि जयपुर राज्य था, वहां ले गए, बसवा गांव में। खानवा के युद्ध में सांगा की पराजय का मुख्य कारण महाराणा सांगा के प्रथम विजय के बाद तुरंत ही युद्ध न करके बाबर की तैयारी का समय देना उसको। राजपूतों की युद्ध तकनीक भी पुरानी थी और बाबर की युद्ध की नवीन व्यूहरचना तुलुगमा पद्धति से अनभिज्ञ थी। बाबर की सेना के पास तोपें और बंदूकें थी, जिससे राजपूत सेना की बड़ी हानि हुई। इस युद्ध के परिणाम क्या रहे, संक्षेप में देखें। भारतवर्ष में मुगलों का राज्य स्थायी हो गया और अब बाबर स्थिर रूप से भारतवर्ष का बादशाह बना। इसे राजसत्ता राजपूतों के हाथ से निकलकर मुगलों के हाथ में आ गई, जो लगभग 200 वर्ष से अधिक समय तक उनके पास बनी रही। इस पराजय से राजपूतों का वो प्रताप वो महाराणा कुंभा के समय बहुत बड़ा और इस समय तक अपने शिखर पर पहुंच चुका था, एकदम कम हो गया, जिससे भारत की राजनीतिक स्थिति में राजपूतों का वो उच्च स्थान न रहा। मेवाड़ की प्रतिष्ठा और शक्ति के कारण राजपूतों का जो संगठन हुआ हुआ था ना, वो टूट गया। मूर्छित महाराणा को लेकर राजपूत जब बसवा गांव पहुंचे तब महाराणा सचेत हुए। उन्होंने युद्ध के बारे में पूछा। राजपूतों से सारा वृत्तांत सुनने के बाद महाराणा बड़े उदास हुए। वे बसवा से रणथंभौर चले गए। बाद में बाबर राजपूतों पर आक्रमण कर उनकी शक्ति को नष्ट करने के विचार से 19 जनवरी 1528 को चंदेरी पहुंचा। चंदेरी के मेदिन राय की सहायता करने तथा बाबर से बदला लेने के लिए सांगा ने चंदेरी की ओर प्रस्थान किया और कालपी से कुछ दूर इरिज गांव में डेरा डाला, जहां उसके साथी राजपूतों ने जो नए युद्ध के विरोधी थे उसको फिर से युद्ध में प्रविष्ट देकर उन्होंने देखा कि फिर से एक नए युद्ध में धकेल देगा ये। इसी हिसाब से उन्हें राणा सांगा को विष दे दिया गया। कालपी नामक स्थान पर 30 जनवरी 1528 को राणा सांगा का स्वर्गवास हो गया। उनको मांडलगढ़ लाया गया, जहां उनकी समाधि है। महाराणा सांगा वीर, उदार, कृतज्ञ, बुद्धिमान और न्यायप्रिय शासक थे। मेवाड़ के ही नहीं, सारे भारतवर्ष के इतिहास में महाराणा संग्राम सिंह सांगा का विशेष स्थान है। उनके राजकाल में मेवाड़ अपने गौरव और वैभव के सर्वोच्च शिखर पर पहुंच गया था, परंतु उन्हीं के एक राजकाल में मेवाड़ का पतन प्रारंभ हुआ। महाराणा संग्राम के संग्राम सिंह के साथ ही भारत के राजनीतिक रंगमंच पर हिंदू साम्राज्य का अंतिम दृश्य भी पूर्ण हो गया, इसलिए उन्हें हिंद, अंतिम भारतीय हिंदू सम्राट के रूप में स्मरण किया जाता है।
महाराणा सांगा की मृत्यु के बाद 5 फरवरी 1528 को आसपास चित्तौड़ के राज्य का स्वामी राणा रतन सिंह हुए। राणा रतन सिंह की सन 1531 में बूंदी के राजा सूरजमल के साथ आपसी लड़ाई में मृत्यु हो गई। साथ ही सूरजमल भी मारा गया। फिर रतन सिंह के छोटे भाई विक्रमादित्य 1531 ईस्वी में मेवाड़ के राजा बने। उनके समय गुजरात के सुल्तान बहादुर शाह ने 1533 में चित्तौड़ पर आक्रमण किया। रानी कर्मावती ने बादशाह हुमायूं से सहायता मिलने की आशा पर अपना वकील उसके पास भेजा, लेकिन उसने सहायता न की। अंततः कर्मावती ने सुल्तान से संधि की। 24 मार्च 1533 ईस्वी को सुल्तान चित्तौड़ से लौट गया। 1534 ईस्वी में सुल्तान ने फिर आक्रमण किया। महाराणा विक्रमादित्य को तो उदय सिंह सहित बूंदी भेज दिया गया और युद्ध तक देवलिया के रावत बाघ सिंह को महाराणा का प्रतिनिधित्व बनाया गया प्रतिनिधि बनाया गया। वीर रा, रावत बाघ सिंह चित्तौड़ दुर्ग के पाड़न पोल दरवाजे के बाहर तथा राणा सज्जा व सिंगा हनुमान पोल के बाहर लड़ते हुए वीर गति को प्राप्त हुए। लड़ाई में सेनापति रूमी खान के नेतृत्व में बादशाह बहादुर शाह की सेना विजय हुई और हाड़ी रानी कर्मावती ने जौहर किया। ये युद्ध चित्तौड़ का दूसरा शाखा कहलाता है। लेकिन बादशाह हुमायूं ने तुरंत ही बहादुर शाह पर हमला कर दिया, जिससे सुल्तान कुछ साथियों सहित मांडू भाग गया। बहादुर शाह के हारने पर मेवाड़ के सरदारों ने पुनः चित्तौड़ के किले पर अधिकार कर लिया। फिर विक्रमादित्य पुनः वहां के शासक हो गए। 1536 ईस्वी में दासी पुत्र बनवीर ने एक दिन रात के समय महाराणा को सोते हुए मार डाला और उदय सिंह का भी वध करना चाहा, लेकिन स्वामी भक्ति स्वामी भक्ता पन्नाधाई ने अपने पुत्र चंदन का बलिदान देकर उदय सिंह को बचा लिया। मेवाड़ का स्वामी बनकर बनवीर राज्य करने लगा। उदय सिंह द्वितीय को लेकर पन्नाधाई कुंभलनेर पहुंची। वहां के किलेदार आशा देवपुरा ने उन्हें अपने पास रखा। पंद्रह में कुछ सरदारों ने उदय सिंह द्वितीय को मेवाड़ का स्वामी मानकर कुंभलगढ़ में राज्याभिषेक किया। उदय सिंह ने सेना एकत्रित कर कुंभलगढ़ से चित्तौड़ पर चढ़ाई की। बनवीर मारा गया। 1540 ईस्वी में उदय सिंह अपने पैतृक राज्य के स्वामी बने। 9 मई 1540 को वीर प्रताप का जन्म हुआ। पंद्रह ईस्वी में महाराणा उदय सिंह ने उदयपुर की नींव डाली। इसी सन में उदय सागर भी बनने लगा, जो पंद्रह सौ पैंसठ में पूर्ण हुआ। मुगल बादशाह अकबर ने 23 अक्टूबर पंद्रह को चित्तौड़ के किले पर आक्रमण किया। महाराजा उदय सिंह ने मालवा मालवा के पदच्युत शासक राज बहादुर को अपने यहाँ शरण देकर अकबर के लिए चित्तौड़ पर आक्रमण करने का अवसर उपस्थित कर दिया। महाराणा उदय सिंह राठौड़ जयमल और रावत पत्ता को सेनाध्यक्ष नियुक्त कर कुछ सरदारों और शहीद मेवाड़ के पहाड़ों में चले गए। अकबर ने युद्ध में जयमल और कल्ला राठौड़, हनुमान पोल और भैरव पोल भैरवपोल के बीच रावत और पत्ता रामपोल के भीतर वीरगति को प्राप्त हुए। राजपूत स्त्रियों ने जौहर किया। 25 फरवरी पंद्रह को अकबर ने किले पर अधिकार किया। ये चित्तौड़ दुर्ग का तृतीय शाखा था। जयमल और पत्ता की वीरता पर मुग्ध होकर अकबर ने आगरा जाने पर हाथियों पर चढ़ी हुई उनकी पाषाण मूर्तियां बनवाकर किले के द्वार पर खड़ी करवाई। महाराणा उदय सिंह का 28 फरवरी पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी को गोगुंदा में देहांत हो गया। तो आज के लिए मेवाड़ राज्य के इतिहास के बारे में आज इतना ही। आगे जानेंगे अगले शासकों के बारे में मेवाड़ से संबंधित महाराणा प्रताप की बात करेंगे अगले वीडियो में। आपसे निवेदन, इस चैनल को आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। नमस्कार।